हे गाइस, अगर आप भी इस तरह का एनिमेशन इफेक्टेड क्रिएट करना चाहते हैं तो जुड़े रहिए हमारे चैनल से और हमारे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन ज़रूर दबाएं, जिससे मेरे आने वाले नया वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल पाए। चलिए, इन एनिमेशन को क्रिएट करने के लिए हमें दो ऐप्स की ज़रूरत पड़ती है, पहला पिक्सल लैब और दूसरा kinemaster. इन दोनों ऐप्स को हम प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेते हैं। वैसे मेरा kinemaster और पिक्सल लैब डाउनलोड किया हुआ है, तो पिक्सल ऐप को ओपन कर लेते हैं हम। जैसे ही हम पिक्सल ऐप को ओपन करते हैं, इस तरह का कुछ इंटरफेस आ जाता है। उसके बाद हमें ए आइकन जो है इस सिंबल को क्लिक करना है। इसे क्लिक करने के बाद हमें एडिट में जाना है। एडिट में जाने के बाद हम यहाँ पर जो भी चीज़ टाइप करना चाहें यहाँ पर कर सकते हैं। जैसे मुझे GYAN HUB टाइप करना है, मैंने कर लिया और इसे ओके कर देना है। ओके करने के बाद गाइस, अगर आप इस लेटर को कलर करना चाहें तो आप कलर कर सकते हैं। कलर में जाकर आप जो भी कलर लेना चाहें उसे लेकर अब ओके कर दें। ओके करने के बाद गाइस हमें जाना है फॉन्ट में। फॉन्ट में जाने के बाद गाइस, अगर आप यहाँ पर उस लेटर का जिस तरह से स्टाइल डिज़ाइन आप देना चाहें उस तरह का डिज़ाइन यहाँ पर चूज करके आप दे दें। जैसे मुझे ये देना है तो इसे क्लिक करके ओके कर दें। ओके करने के बाद गाइस हमें थ्री डी टेक्स्ट में जाना है। थ्री डी टेक्स्ट में जाने के बाद हम इन्हें इनेबल कर देते हैं। इनेबल करने के बाद इसका डिफ कुछ इस तरह का कर देना है जो कि दिखने में अच्छा लगे, और इसे हम अपने हिसाब से साइज इसका बड़ा और छोटा कर सकते हैं। जैसे मुझे इतना साइज का चाहिए था तो मैंने साइज कर लिया है। उसके बाद गाइस हमें जाना है थ्री डी रोटेट में। थ्री डी रोटेट में जाने के बाद वाई एक्सिस, एक्स एक्सिस इसे बढ़ाना चाहें तो बढ़ा सकते हैं, घटाना चाहें तो घटा सकते हैं। कुछ इस तरह का दिखने में लगेगा और इसे हम ओके कर देते हैं। गाइस ओके करने के बाद उसके बाद हमें स्लाइड में जाना है। स्लाइड में जाने के बाद ट्रांसपेरेंट में जाना है और इसे ओके कर देना है और कुछ इस तरह का इंटरफेस हो जाएगा और इसे हम सेव कर लेते हैं। यहाँ पर गाइस सेव एज प्रोजेक्ट है, सेव एज इमेज है, तो हम सेव एज इमेज में सेव कर देते हैं और डिफ़ॉल्ट को वेरी हाई कर देना है। उसके बाद सेव टू गैलरी और ये मेरा सेव हो गया। उसके बाद गाइस हमें kinemaster में जाना है। kinemaster में जाने के बाद गाइस एम्प्टी पॉइंट में जाना है और कभी भी आप यूट्यूब में वीडियो डालते हैं तो उसका रेशियो होना चाहिए सिक्सटीन नाइन।
उसे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद गाइस हमें मीडिया में जाना है। मीडिया में जाने से पहले आपको एक बात बता दे रहा हूँ कि इस तरह का एनिमेशन क्रिएट करने के लिए आपको ice effect green video download करना पड़ेगा, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ। वहाँ आप जाकर उन वीडियो को डाउनलोड कर लें। वैसे मैं उस वीडियो को ले लेता हूँ। वीडियो को लेने के बाद गाइस इसका स्टार्टिंग पॉइंट में जाना है। स्टार्टिंग पॉइंट में जाने के बाद हमें लेयर में जाना है और लेयर में जाने के बाद मीडिया में जाना है। और गाइस पिक्सल ऐप से जो भी लेटर मैंने तभी सेव किया था उस लेटर को ले लेना है और उसका साइज फुल कर देना है। आप जिस तरह से करना चाहें, जितना बड़ा करना चाहें उस तरह का आप कर सकते हैं। और गाइस इसमें हमें अल्फ़ा में जाना है और उसका परसेंट कुछ इस तरह से कम कर देना है। सिक्सटीन, फोर्टीन, थर्टीन, आपको जितना अच्छा लगे जैसा उस तरह से कर देना है। गाइस ये तो वीडियो तैयार हो गया, चलिए इसे चलाकर देखते हैं कैसा बना। गाइस मेरा वीडियो बनकर तैयार हो गया है। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें।